Hi friends, मैं हूं पूनम और Pnm का तड़का में आप सभी का स्वागत है। आज हम बनाएंगे एकदम मार्केट के जैसे मुंह में घुल जाने वाली नारियल की बर्फी। त्योहारों का सीजन शुरू हो गया है तो इस समय मार्केट में जो भी मिठाइयाँ मिल रही हैं वो मिलावटी मिल रही हैं। कभी कभी तो ऐसा होता है कि दुकान वाले जो है कई दिन पुरानी मिठाई दे देते हैं, क्योंकि त्योहारों में मिठाई की सेलिंग बहुत ज़्यादा होती है। तो मैंने सोचा क्यों ना इस बार घर पर ही मिठाई बनाई जाए, तो इसीलिए आज मैं बना रही हूँ ये नारियल की बर्फ़ी, जो खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है और ये बनाना भी बहुत ही ज़्यादा आसान है। तो इस नारियल की बर्फ़ी को बनाने के लिए यहाँ हम लिए हैं नारियल, जिसे हम ऊपर का जो पार्ट है ब्लैक वाला उसको निकाल दिए हैं और इसको छोटे छोटे टुकड़ों में काट लिए हैं। तो चलिए अब इसको बनाना स्टार्ट करते हैं। तो इसको बनाने के लिए यहाँ हम गैस पर चढ़ा दिए हैं कढ़ाई और इसमें डाल देंगे एक लीटर दूध। दूध आप कोई भी डाल सकते हो, कच्चा दूध ले सकते हैं या उबला हुआ दूध ले सकते हैं। तो यहाँ हम डाले हैं एक लीटर दूध। तो इसमें अब हम डालेंगे डेढ़ कप चीनी। करवा चौथ और दीपावली आने वाली है, आपके घर में भी बहुत सारे मेहमान आएंगे, तो आप भी इस तरीके से नारियल की मलाई वाली बर्फी बना करके सबको खिलाइए। सब बहुत ही ज़्यादा खुश हो जाएंगे और बहुत ही हेल्दी और हाइजीनिक ये घर की मिठाई रहेगी। तो इस तरीके से मिठाई बनाना तो बनता ही है, तो इसीलिए मैंने सोचा क्यों ना आज ही से बनाना स्टार्ट कर दें। इस नारियल की मलाई बर्फी को बनाने के लिए हमें कुछ ज़्यादा चीज़ों की ज़रूरत नहीं पड़ती है, बस दो या तीन चीज़ों से ये टेस्टी बर्फी बनकर के तैयार हो जाती है और घर पर बनी होने के कारण बहुत ही ज़्यादा हाइजीनिक होती है। फ्लेम को मीडियम हाई रखेंगे और इसे फटाफट ऐसे ही मिलाते जाएंगे, जिससे कि तले में चीनी जो है बैठे ना और इसमें मलाई ना पड़े। इस तरीके से जब हम चलाते रहेंगे तो बहुत ही क्रीमी टेक्सचर का ये मिठाई बनकर के तैयार होगा। यहाँ आप देखेंगे कि जैसे ही ये हमारी चीनी मेल्ट होगी तो हमारे दूध का कलर भी थोड़ा थोड़ा चेंज हो जाएगा और ये जो दूध है हमारा वो बहुत पतला नज़र आने लगेगा। हम इसको ऐसे ही चलाते हुए पकाते रहेंगे। क्या होता है ना कि जैसे ही ये त्यौहार शुरू होते हैं मार्केट में जो भी मिठाई मिलती है वो बहुत महंगी हो जाती है और बहुत ज़्यादा उसमें मिलावट करने लगते हैं, और जब उन्हें हम खरीद करके खाते हैं तो उससे क्या होता है, हमारे शरीर पर उसका बहुत गलत प्रभाव पड़ता है। तो ये देखिए चीनी हमारी बहुत अच्छे से मेल्ट हो गई है। तो इसमें अब हम डालेंगे ये ताज़ा नारियल, जिसको मैंने अभी अभी जो दिखाया था वही हम मिक्सी जार में डाल करके इसको पीस लिए हैं। आप इसको ग्रेट भी कर सकते हैं बारीक वाले ग्रेटर से।
ये मैं फ्रेश नारियल से बर्फ़ी बना रही हूँ, तो ये बनने के बाद इतनी ज़्यादा सॉफ्ट रहेगी कि मैं आपको क्या ही बताऊँ। एक बार जब आप खाएंगे ना तो फिर इसके आगे आप मिल्क केक, रसमलाई, छेना सब खाना भूल जाएंगे, इतनी ज़्यादा ये टेस्टी लगेगी आपको। और जो लोग सोचते हैं कि मिठाई बनाना बहुत ज़्यादा कठिन है, तो उनके लिए तो ये मिठाई बनाना बहुत ही आसान है। इसको बहुत ही कम समय में बहुत आसानी से वो बना सकते हैं। यहाँ हम एक ltr दूध लिए हैं, तो इसमें मैंने चार सौ ग्राम नारियल डाला है। आप इसको किसी भी मेजरमेंट से नाप करके बना सकते हैं। आपको इस बर्फ़ी बनाते समय खास बात ये रखना है कि जो नारियल है इसका व्हाइट पार्ट ही इसमें यूज करना है, वो जो ब्राउन पार्ट होता है उसको निकाल देना है, वरना ये बर्फ़ी जो है इसका कलर अच्छा नहीं आएगा देखने में। हम इसको ऐसे ही लगातार चलाते हुए पकाते रहेंगे जब तक ये दूध जो है अच्छे से गाढ़ा ना हो जाए। हम इस बर्फ़ी को बनाने के लिए किसी मावा, मिल्क पाउडर इस सब का यूज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। बस ऐसे ही नॉर्मली मलाईदार बर्फ़ी बनाएंगे और इसमें हम डालेंगे लास्ट में एक सीक्रेट चीज़, जिसकी वजह से ये बर्फ़ी बहुत ही ज़्यादा टेस्टी, बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनेगी। जब हम इस नारियल को दूध में इसी तरह से चलाते हुए पकाएंगे, जो ये नारियल है वो दूध को अच्छी तरीके से एब्जॉर्ब कर लेगा, जिससे कि जो हमारी बर्फ़ी है बहुत ही ज़्यादा दानेदार, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। इसको हम इसी तरह से चलाते जाएंगे मीडियम हाई फ्लेम पर। अभी तो आपको बहुत पतला पतला लग रहा है, लेकिन धीरे धीरे जैसे इसको हम पकाएंगे ये दूध जो है गाढ़ा होता जाएगा। इस बर्फ़ी को बनाने में थोड़ा टाइम ज़रूर लगता है क्योंकि दूध में हम इसको पकाते हैं, लेकिन जो है बाद में इसका रिजल्ट जो है बहुत ही अच्छा आता है। ये बर्फ़ी जो है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनती है। जैसे जैसे ये नारियल जो है दूध में पकेगा और दूध हमारा गाढ़ा होता जाएगा, तो क्या है ना, इस बर्फ़ी का टेस्ट एकदम मावे के जैसे आएगा। आपको पता ही नहीं चलेगा कि इस बर्फ़ी में हमने मावा डाला है या नहीं। लेकिन आप देख ही रहे हैं कि इसमें हमने मावे का यूज नहीं किया है और आगे भी हम नहीं करेंगे। बस हम एक सीक्रेट चीज़ इसमें डालेंगे इस टेस्टी बर्फ़ी को बनाने के लिए। तो इसीलिए आप मेरे वीडियो में लास्ट तक बने रहिएगा और अगर मेरी ये रेसिपी आपको पसंद आएगी तो आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करके मुझे सपोर्ट ज़रूर कीजिएगा। तो यहाँ आप देख ही रहे हैं कि ये हमारा जो दूध है वो गाढ़ा होना शुरू हो गया है और ये जो नारियल है दूध में बहुत अच्छी तरीके से फूल करके मिक्स हो गया है।
यहाँ आप देख ही रहे हैं जैसे जैसे हमारा दूध गाढ़ा होना शुरू हो गया है तो इसमें बबल्स आने लगे हैं। इसको हम इसी तरीके से अभी और चलाते रहेंगे और गाढ़ा कर लेंगे। तो आपने देखा ही कि इसमें हमने फ्लेवर के लिए कुछ भी नहीं डाला है, ना इलायची पाउडर ना कुछ, बस कलर के लिए इसमें थोड़ा सा येलो फूड कलर डाल देंगे जिससे कि देखने में बहुत अच्छा लगे। मैंने नारियल के कई रेसिपीज़ बनाई है, लड्डू बनाए हैं, बर्फ़ी बनाए हैं, उसमें मैंने कई फ्लेवर दिया है, लेकिन ये जो नारियल की बर्फ़ी मैं इस बार बनाऊंगी बस इसमें केवल नारियल का ही फ्लेवर आए और किसी चीज़ का नहीं, इसीलिए मैं इसमें कोई भी इलायची पाउडर या कुछ भी नहीं डालूंगी। तो यहाँ आप देख ही रहे हैं कि मैंने फूड कलर को अच्छे से मिक्स कर लिया है और इस समय इसका कलर कितना अच्छा लग रहा है। तो यहाँ आप देख ही रहे हैं कि जो हमारा ये मिक्सचर है दूध और नारियल का, ये गाढ़ा होना शुरू हो गया है। अगर आप चाहें तो इसमें कंडेंस मिल्क, मिल्क पाउडर, मावा या कुछ भी डाल सकते हैं जो आपको पसंद हो, पर मैं इसको ऐसे ही बनाऊंगी। अब मैं डाल रही हूँ इसमें सीक्रेट चीज। तो यहाँ मैं इसमें डालूंगी दो चम्मच मलाई, जिसको मैंने अच्छे से फेंट करके रख लिया है। अगर आपके पास मलाई नहीं है तो आप इसमें दो चम्मच घी डाल सकते हैं। अगर आपके पास घी भी नहीं है तो आप इसमें दो चम्मच मिल्क पाउडर डाल दीजिए। उससे क्या होगा ना, ये जो हमारी बर्फ़ी है वो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी बनेगी, एकदम मलाईदार बर्फ़ी। इसीलिए तो मैं इसको बार बार कह रही हूँ ना कि ये मलाईदार कोकोनट बर्फ़ी मैं बना रही हूँ। उसका सीक्रेट यही है कि मैंने इसमें दो चम्मच क्रीम डाला है। दूध जो हम घर में नॉर्मली उबालते हैं तो उसके ऊपर एक मोटी सी परत जम जाती है जिसको मलाई बोलते हैं। मैंने वही मलाई डाली है, उसको निकाल करके रख लिए थे। इस दूध की मलाई को डालने से इस बर्फ़ी में बहुत अच्छी साइन आ जाएगी और खाने में बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनेगी। तो आपके पास जो भी हो आप इसमें डाल सकते हैं। हम इस मलाई को भी इसमें अच्छे से कर लेंगे मिक्स और इसे अभी कुछ देर और पकाएंगे जिससे कि और अच्छे से गाढ़ा हो जाए। ये नारियल की बर्फ़ी मैं फ्रेश नारियल से बना रही हूँ, लेकिन अगर आपके पास फ्रेश नारियल नहीं है तो मार्केट में जो सूखा नारियल मिलता है उससे आप ग्रेट करके या मिक्सर जार में डाल करके पीस के बना सकते हैं। मार्केट में भी नारियल का बुरादा मिलता है, उससे भी आप ये बर्फ़ी बना सकते हैं। लेकिन जो फ्रेश नारियल से बर्फ़ी बनती है तो उसके टेस्ट का क्या ही कहना, बहुत ही ज़्यादा क्रीमी, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होती है ये बर्फ़ी। तो इसको हम अभी थोड़ा सा और पकाएंगे, लेकिन इसको हम ज़्यादा नहीं गाढ़ा करेंगे क्योंकि जो इसमें नारियल होता है वो दानेदार होता है। सेम जैसे मिल्क केक होता नहीं दानेदार, सेम उसी तरीके से ये होता है। तो अब हम गैस को कर देंगे बंद और यहाँ पर हम लिए हैं एक थाली, इसको अच्छी तरीके से ग्रीस कर लेंगे जिससे कि इसमें जो मिक्सचर है वो चिपके नहीं, निकालने में आसानी हो।
तो हमारी थाली ग्रीस हो गई है, तो इसमें हम नारियल वाले मिक्सचर को डाल देंगे। अगर आपके पास ट्रे है बर्फ़ी जमाने वाली तो आप उसमें भी जमा सकते हैं, अगर वो नहीं है तो मेरे तरीके से आप इस तरह से थाली में आप इस बर्फ़ी को जमा सकते हैं। तो आपने देखा है कि कितना आसान है इसको बनाना। अब इसको हम इसी स्पैचुला से इसको बराबर कर देंगे थाली में, क्योंकि अभी ये गर्म है थोड़ा, तो इसको हम अभी हाथों से टच नहीं करेंगे, वह ना हाथ जलने का डर रहता है। तो इसी तरीके से पूरी थाली में हम इसको बराबर फैला देंगे। तो ये देखिए कितना बढ़िया लग रहा है, इसका टेक्सचर देखिए कितना अच्छा लग रहा है देखने में। तो अब इसको हम हाथों से अच्छे से फैला करके चिकना कर देंगे, जिससे कि पूरी थाली में बराबर अच्छे से फैल जाए। तो ये देखिए इसी तरह से इसको हम हथेली से प्रेस करते हुए अच्छे से चिकना कर देंगे, जिससे कि इसकी जो ऊपरी लेयर है वो एकदम बराबर चिकनी हो जाए। इसको हम ज़्यादा कुछ डेकोरेट नहीं करेंगे। इसमें मैंने कोई ड्राई फ्रूट्स यूज नहीं किया है। आप चाहें तो इसमें चांदी का वर्क या ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर सकते हैं, पर मैं यहाँ इसमें कुछ भी यूज नहीं करूँगी, इसको नॉर्मली ऐसे ही बनाऊंगी। तो ये देखिए हमने इस बर्फ़ी को रख दिया था दस मिनट के लिए सेट होने के लिए, तो बर्फ़ी बहुत अच्छे से सेट हो गई है। तो इसको अब हम चाकू से काट लेंगे। इसको हमने फ्रिज में नहीं रखा था, बस ऐसे रख दिए थे, दस मिनट में बर्फ़ी अपने आप ऐसे सेट हो गई है। तो यहाँ मैं इसको स्क्वायर शेप में काट रही हूँ। आप इसको अपने मनपसंद अनुसार किसी भी शेप में काट सकते हैं। मेरे काटने से ही आप जान गए होंगे कि ये बर्फ़ी कितनी टेस्टी, कितनी बढ़िया बनकर के तैयार हुई है, वो भी इतनी आसान तरीके से। वाह, कितनी बढ़िया सॉफ्ट, स्पंजी और दानेदार ये हमारी नारियल की बर्फ़ी बनी है। मैं आपको इसको उठा करके भी दिखा रही हूँ। ये देखिए बनी है ना एकदम परफेक्ट दानेदार हमारी ये मलाईदार nariyal barfi. तो अगर आपको मेरी रेसिपी पसंद आई होगी तो आप मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और मेरे चैनल पर आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। तो फिर मिलते हैं अगली एक नई रेसिपी के साथ। Thank you.